हलो आपरिपाइन वेल्कम टू कलेउक पाड़शाला जैसा कि आफ सवी चानते हैं कि प्रिविएस क्लास में हमने दिल्ली सिल्पी चकर को पढ़ाता तो चलिए इसी चंखलाव को आगे बढ़ाते वे अज हम अन कलाकार को पढ़ेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आ कि इसके इतिल्ली सिल्पी चक्र के कलाकार है ठीक है इनका जन्म हुआ है के 20 दिसंबर को कब होए है 20 licisnier संञाइब काई तीक है क हाँ पर लाहूर जाहन का व्हार के आपका पाकिस्तान उंटीग है इनका जन्म हुआ है इनका जन्म हुआ बीस दिसमबर qaacal 1917 में कहां में लाहौर पाकिस्तान में ठीक है इनकी म्रत्यूं कन्तियों का वी हैuz 1988 में भारत वहां और श्राम है और किansa 2 ठीक है मेwenवस्कूल उव आर्ट यह आपको फचाए नहीं होगह ठीक है सेश्प में निभलो माग किया है क्या क्या है मेर्थ श्कूल उफ आइथ निभलो माग कि आधी पेव के नियों स्कुल और श्क्षक नियुक्त हुए थे ठीक है कहां पर में स्कुल और मूदिकार थे ठीक है साथ ही साथ चित्रकार थे और कला सिक्षक थे इन्हों इनकी मूर्थियों का माध्यम क्या था तो इनकी मूर्थियों का माध्यम ये पत्थर पर भी मूर्थी बनाते थे ठीक है धातू से भी बनाते थे और लखली से भी बनाते थे ठीक है अगर इनकी मूर्थियों का माध्यम पूछा जाएगा तो आप कहेंगे ये पत्थर से भी चलिए पाइंट है दिल्ली सिल्फी चक्र के क्या थे अन्यकों से संबंदितयाँ न्यक्स-शुरति весь चुक्र लगजा का नडील हूनित मिया तुत उसंत sık सर्ट्थ स्म्झन अगर इनके उपर पूच जागा कुक उसरे कि उपर पूच्छ जाएगा थे कि थे घंडाज बगत अपनी समय में भाइर्ति उपर महादीव को कि कि है कि महादीव के समकालीन मूर्दिकार попроб थे कि या इसे समकालीन सामकालीन मूर्तिकार में अग्रडी कलाकार माने जाते ठीक है चलिए अग्रडी कलाकार माने जाते ठीक है बगत भारत सरकार के पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट किस डिपार्टमेंट है पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट और फील्ड पॉब्लिसिटी स्टूडियों में कार किये खी किस-किस में कार किया है थो public works department ठी कह है भारस सरकार की है यह ठीक है public बर्क्स डेपार्ट्मेंठ ठीक है यहां पर कार की एंट फील पब्लिसिती पोलिसिती ऑँए है वह स्चूडियो में कदर अच्छत क सब्सक्रांद कर्का में और फीर फील्ड क्छ altre स्ट्विस्टी स्टूडियों में नेग्स सब्सक्राइब है खालनेक्ट में ध्राज्पागट घंómo assault internacional College of Arts, ठीक है, जो बर्तमान इसका नाम क्या होगा है, बर्तमान College of Technology हो गया, इस सबसे पहले क्या हो गया थे हैं, में पहले सिच्छक, फिल, स्विवा-ब्रति के समय मूर्तिकला विवाग के अध्यक्ष बना दिये गये थे, क्या बना दिये गये थे, मूर्तिकला विवाग के अ College of Technology का आजाता है किसको दिल्ली College of Art को क्या कहा जाता है College of Technology का आजाता है तो बहाँ पर यह सबसे पहले क्या नियुक्त हुए थे इस इच्छक के रूप में वहाँ पर नियुक्त हुए थी इनकी ठीक है तो उसके बाद सिवा ब्रत्थी के समय क्या बन गयते हैं मूर्तिकला भिभाग के अध्यक्ष्ण बन गयते हैं ठीक है तो दिल्ली College of Art में क्या थे पहले सिक्षक बने तो उसके बाद क्या बन गयते हैं मूर्तिकला भिभाग के अध्यक्ष्ण कर दिये गयते ठीक है चलिए नेक्स पॉइंट हमारा धन्राज बगत की मूर्तियों का माध्यम क्या थेल्डाज बगत प्रस्तर यानि पत्तर तो धातु इनामलिंग ठीक है तो अगर इनकी मूर्दियों माध्यम पूछा जागा तो यह पेपर में माध्यम से मूर्दियों बनाते थे सीमेंट कास्टिंग के माध्यम से मूर्दियों बनाते थे दातु ढलाई के माध्यम से बनायते थे बॉंबे आर्ट सुसाइटी क्या बॉंबे आर्ट सुसाइटी लेलित कला अकादमी जो आपकी कहा है कोल काता ठीक है और अखिल भारती है लेलित कला और सिल्ब सोसाइटी की प्रजेशनियों में भाग लिए थी चलिए इसको देख लिए चाने 1954 में कव 1954 में आयोजित क्या कि यह बॉंबे आर्ट सुसाइटी थी बॉंबे आर्ट सुसाइटी और ललित कला एक आदमी जो आपकी गोल काता है में और अकिल भारती ललित कला और सिल्फ सोसाइटी की प्रज़शनियों में इनोंने भाग लिया था किसने धनराज भगा दने है है भारत के अंतर राष्ट्य है भारत के अंतर राष्ट्य सिक्षड योजना के अंतर घद अमेरीका यूरोब और नेपाल का सैचति भ्रमर की एथे झाले नेक्स पॉइंट अमारा दन्राज भगत दिल्दी शिल्पी चक्र के प्रमुक सन्थापक सदस्यों में एक थे ठीक है यह गूःब सक्रेटरी भी रहते हैं तो आप दिल्दी शिल्पी चक्र के पॉइंट है पसान 1947 से लेकर 48 के बीच ठीक है इंडियन आर्ट एक्जिवीशन जो लंदन में हुआ था वह निज़े चपन इसे में पूर्वी यूरोप की भारतिकला प्रदश्नियों में भाग लिया किसे भारतिकला की जो प्रदश्नियां होती इन में भाग लिया मुर्तिकला का पर्दश्न लहराया ठीक है चलिए इसको समझ रहते हैं तो 1947 से लेकर 48 की बीच जो इंडियन आर्ट एक्जिवीशन हुआ था कहां पर लंदन में ठीक और 1956 में पूर्वी यूरोप में ठीक है महां परनान क्या किया था भारतिकला प्रदश्नियों में भाग लि साइटी फाइन आर्ट यानि आइफेक्स का इन्हें प्रतम पुरस्कार मिला था किसको धन्राज भगत को कब 1947 में ठीक है किसका आइफेक्स का यानि और इंडिया फाइन आट एंड क्राफ सोसाइटी का ठीक है इन्हें कौन से पुरस्कार मिला है प्रतम पुरस्कार समानत है तो किसे कहें गया पदम श्री से कहेंगे ठीक है कब समानत किया गया तो 1997 में किया गया ठीक है किसे पदम श्री से ठीक है चलिए नेक्स पॉइंट है धनराज भगत को Academy of Fine Art क्या कहा चाहता है Academy of धनराज भगत को Academy of Fine Art Kohlkaatha अवां पन्जाब द्चाइड़ा Fine Arts Society का पुरस्काय प्राफ्ट हुआ ठीक है त्सलिए किसको समझने ते Academy of Fine Art क्या है क нуж Math Hut पॉक्छा पाइनड पॉरल्ट थानराज भगत को प्राफ्ट हुआ है कि सलिए perfect नस्यांज गालरी ओफक्ट है नेशंनल गालरी औफ ओफ मॉडरण आर्ट ऐस राहे है अखिल भाटिध connected जिसका प्रश्ने हो सब्वाद सब्सकार की से धन्राज भगत नेका है next नाल गैलरी ओफ मॉर्दर लिए ठीक है इसका जो अखिल भाधि काशनी थी मूर्थी कार प्रиниा ठीक हुई थी प्रजशनी का प्रश्कार था कि怪 देंड्राज-भगतो जाम देट ठीक है था ठीक है कहां का देन आफ साव पालौ काशनी प्रजचनी का फुराप्त हुआ ठीक है किसको कि रशना की ठीक है जो सत्यम शिवम सुंदरम की आधार इस्तमपती ठीक है तो दन्राज बगर्दने किसे बहाय आडंबर रहे तो यानि बहाय दिखावे जो रहे थार्थ वादी पध्धोतियों पे इनों ने क्या की थी मूर्ती की रशना की थी जो किसका अधार सम्दी सत्य सुंदरम की आधार स्थमपती ठीक है चलिए गैसे कुछ प्रमुक चत्र देख लेते है कुछ इनके प्रमुक चत्र ठीक है तो टो जो पडाती कुं इन और क्रिष्ना कॉन का है इनकी बुड़िक करması शैना इनकी करतार Tribe करताएं ग्रोजा जोपड़िक नालबंदी ठीक है यह भी इंपोर्टेंट है यह किस माद्यम से बनाया गया यह प्रस्तर के माद्यम से बनाया गया ठीक है नेक्स्ट है श्रिवा दांसिंग यह किस से बनाया गया प्लास्टर से बनाया गया ठीक है किस से बनाया गया लास्टर से कॉस्मिक मैन यह भी प्लास सान यह भी लक्डी के माद्यम से बनाया गया है दी किस यानि चुम्बन ठीक है किस माद्यम से लक्डी के माद्यम से बनाया गया है ठीक है स्वा डांसिंग इंपोर्टन्ट है ठीक है सितार बादे के इंपोर्टन्ट है कॉस्मिक मैंन भी इंपोर्टन है बासरी वादक भी है अफूचए गए सार गोड़े नाल बना गया थिकक है एक्सामिक मेंयक यह प्लास्टर गादे मसे बनाए है से के मादिम से बनाई गाए दिकेंग बुड्शनर जांती पनाया जांती किस माध्या मेरा है लकडी के मताया गया इसको घुणस pasa